आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो गारंटी आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता है। और मैं आपको गारंटी भी दे रहा हूं कि यदि आप मेरे द्वारा बताए गए क्वेश्चन और जो जो मैं बताऊंगा उसको तैयार कर लेते हैं और कुछ नियम कानून है उसको फॉलो कर लेंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। आप अच्छे नंबर से पास होंगे, आप टॉप भी कर सकते हैं, क्योंकि लगातार मेरे द्वारा बताए गए गारंटी वाले क्वेश्चनों में से लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि मान लीजिए पचहत्तर नंबर का पेपर होता तो पचहत्तर नंबर मेरे द्वारा बताए जाते हैं, लेकिन पचहत्तर नंबर का पेपर होता है और जिसमें हम गारंटी ले लेते हैं उसमें पचास या साठ नंबर का जो प्रश्न है वो मेरे द्वारा बताए फंस जाते हैं, ठीक है, लेकिन जिसमें हम गारंटी लेते हैं उसमें तो इस वीडियो भी बहुत सारी गारंटी वाले ही है, इसमें भी आपकी परीक्षा में, ठीक है, पचास से साठ नंबर फंसने वाले हैं, लेकिन जो जो मैं दिशा निर्देश बताऊंगा उनको फॉलो करेंगे तो ये एक तरीके से ये जो है वीडियो महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट इंग्लिश है वो इंग्लिश की परीक्षा देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये दो मॉडल पेपर मतलब कि इस वीडियो में हमने दो अलग अलग यूनिवर्सिटियों के इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन के दो यूनिवर्सिटियों के अलग अलग मॉडल पेपर प्रस्तुत किए हैं और दोनों को हम डिस्कस करेंगे और उसमें से कौन कौन से क्वेश्चन आपको तैयार करके जाने ये हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, एक भी पॉइंट आप मिस मत करिएगा, ठीक है। सब्जेक्ट का नाम ले देख लीजिए, ठीक है, और सेशन देख लीजिए 2023 और 24 है। सब्जेक्ट का नाम इंग्लिश लिटरेचर है और आपका सेमेस्टर फर्स्ट है, ठीक है, और फर्स्ट सेमेस्टर का नाम है English prose and writing skill. यदि आपकी परीक्षा English prose and writing skill की होने वाली तभी आप सभी के लिए ये हंड्रेड परसेंट महत्वपूर्ण वीडियो है, ठीक है। पचहत्तर नंबर का पूर्णांक है, सभी आप जानते हैं। उसके बाद आपको परीक्षा देने जाएंगे तो यहाँ पर थोड़ा आपको डिटेल में इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, दिशा निर्देश कि कितने शब्दों मतलब कितने प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में देना, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे। हालांकि आएंगे हम सबसे पहले वेरी शॉर्ट यानी कि अति लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर, जिनको आप लोग हिंदी में अति लघुत्तरीय बोलते हैं और इंग्लिश में वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन बोलते हैं, ठीक है। तो भैया पहला प्रश्न है कि brief define a autobiography, give a, ठीक है, गिव एन एग्जाम्पल। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि आपको आत्मकथा की परिभाषा देनी है, यानी कि आत्मकथा को आपको परिभाषित करना है, ठीक है। क्या करना है? आत्मकथा को। आत्मकथा एक विधा होती है, जैसे कि आपने हिंदी में पढ़ा कि आत्मकथा, नाटक, ठीक है, कहानी, ठीक है, और संस्मरण, यात्रा वृत्तांत, ये सब विधाएं होती हैं। उसी तरह सेम इसमें भी ऑटोबायोग्राफी के नाम पे जाना जाता आत्मकथा को, ठीक है, इसमें भी सेम वैसे ही होता है, ठीक है, इसमें सिर्फ इंग्लिश है बस। तो आपको आत्मकथा की परिभाषा देनी है और उसका एक उदाहरण प्रस्तुत करना है, ठीक, मतलब कोई एक आत्मकथा का मतलब कि जो लेसन है या फिर जो आत्मकथा एक रचना है उसका नाम लिखना है, बस आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया डिफाइन, ठीक है, पीरियोडिकल एस्से। अब आप कहेंगे कि भैया ये पीरियोडिकल एस्से होता क्या है, तो चलिए आपको बताते हैं हम। तो पीरियोडिकल, ठीक है, पीरियोडिकल एस्से है, इसका मतलब होता है कि ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है, आवाधिक निबंध होता है, ठीक है।
इससे का मतलब आप लोग निबंध समझते हैं, ठीक है। और पीरियोडिकल का मतलब होता है आवधिक, आवधिक का मतलब होता है एक पत्रिका, ठीक है, जो गैर काल्पनिक एक तरीके से बोल सकते हैं कि छोटा सा काम होता है गैर काल्पनिक, ठीक है, यही होता है, ये एस्से का ही पार्ट है, ठीक है। तो इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो पीरियोडिकल एस्से आप जरूर तैयार करके जाएंगे। बायोग्राफी, ठीक है, ऑटोबायोग्राफी, ये दोनों के दोनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये परीक्षा में रिपीट होंगे, ध्यान रखेंगे, इनको जरूर तैयार करके जाएंगे। और इन सभी का उत्तर आपको कैसे मिलेगा, कैसे सिंप आसान तरीके से मिलेगा, वो आपको हम अभी बता रहे हैं। तो वीडियो को पहले देख लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उनको नोट कर लीजिए, फिर हम आपको बता रहे हैं कैसे उत्तर आपको मिलेगा, ठीक है। सी नंबर क्वेश्चन है कि व्हाट इज, ठीक है, ट्रेवलोग, इसका मतलब ये होता है, ठीक है, कि आपको जो यात्रा वृत्तांत, यात्रा, ठीक है, ठीक है, ट्रेवलोग का मतलब होता है यात्रा वृत्तांत, ठीक है। यात्रा वृत्तांत एक आपके हिंदी साहित्य की विधा है, ठीक है, उसको इंग्लिश में, ठीक है, ट्रेवलोग बोलते हैं, ठीक है, जो कि एक इंग्लिश साहित्य की एक विधा है, ठीक है। हिंदी में यात्रा वृत्तांत बोलते हैं, इंग्लिश में ट्रेवलोग बोलते हैं, ठीक है। तो ये मतलब कि एक ही चीज़ है। यात्रा वृत्तांत विधा है, इसके बारे में आपको लिखना है और महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में रिपीटेड है, एग्जाम के नज़रिए से भी महत्वपूर्ण है, जरूर नोट करें इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि define points of view in prose. Question कह रहा है कि भैया गद्य, ठीक है, गद्य में दृष्टिकोण जो होती है जिसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है, इसकी परिभाषा देनी है, ठीक है, गद्य में, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि briefly equate Chandu's character as a shown a, ठीक है, shown in the barbers trade union. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कि जो नाई की ट्रेड यूनियन में, ध्यान से सुनेंगे, एक नाई की जिसको बाल वाल छीलते वो वाला नाई, ठीक है, जिसको बार्बर बोलते हैं, ठीक है, तो उसके नाई की ट्रेड यूनियन एक है, ठीक है, उसमें दिखाए गए एक ट्रेड है जिसका नाम है नाई की ट्रेड यूनियन, उसमें एक चंदू का करेक्टर दिखाया गया है, ठीक है, तो उसी चंदू के करेक्टर का आप लोगों को संक्षिप्त में मूल्यांकन करना जो कि आपके लेसन में है ये, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, तो आप इसे बेशक इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटियों में अति लघुत्तरीय यानी कि वेरी शॉर्ट जो क्वेश्चन होते हैं वो पाँच आते हैं, जैसे कि इस यूनिवर्सिटी में, और कुछ यूनिवर्सिटियों में दस आते हैं, ठीक है, और जो कि अभी मैं आपको दस भी दिखाऊंगा। अगला जो पेपर है वो दस क्वेश्चन मतलब कि दस क्वेश्चन पूछे गए अति लघुत्तरीय में, ये अलग-अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए आते हैं सेशन बी पे। सेशन बी में आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जिनको हिंदी में बोलते हैं लघु उत्तरीय, ठीक है, तो लघु उत्तरीय में हम सबको जान मतलब कि बता रहे हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। भैया पहला प्रश्न है कि डिस्कस, ठीक है, the theme of Sir Roger at the church, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के। ये प्रश्न मैंने देखा है कि चर्च से जुड़ा, भाई आपके फ्लेवर्स में एक चर्च लेफन उससे जुड़ा क्वेश्चन आता ही आता, हमेशा आता है, उस बार भी आएगा, ठीक है। तो सर जो रोगर जी हैं, ठीक है, रोजर जी, ये एक प्रमुख पोएट और, ठीक है, एक कवि जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं, कवि और राइटर हैं, ठीक है, पोएट एंड राइटर, ठीक है। तो सर जो हमारे रोजर जी हैं, ठीक है, चर्च पे इनके क्या विषय है, मतलब कि इन, इन्होंने क्या चर्चा की है, ठीक है, चर्च में सर रोजर ने किस विषय पर चर्चा की है। चर्च एक स्थान है, ठीक है, आप लोग जानते ही हैं, ठीक है, तो उस चर्च में जो सर रोगर जो कि प्रमुख पोएट है, इन्होंने किस विषय पर चर्चा की है उसको आपको लिखना है, बस महत्वपूर्ण प्रश्न है लेकिन, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि, ठीक है, इक्वलोट बैकॉन प्रोज स्टाइल, ठीक है, तो इसके बारे में भी जानते हैं। बैकॉन एक प्रमुख कौन है, राइटर, पोएट है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, कौन, बैकॉन, ठीक है, एक प्रमुख कवि और लेखक है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि बैकॉन की गद्य शैली का मूल्यांकन कीजिए, यानी कि जो गद्य है, ठीक है, गद्य पद्य आपने हिंदी गद्य जैसे आपने सुने हैं, ठीक है, उसी तरह जो इंग्लिश का जो, ठीक है, प्रोज स्टाइल जिसको बोलते हैं, ठीक है, गद्य शैली, ठीक है, तो गद्य शैली के बारे में आपको मूल्यांकन यानी कि कुछ उसमें कि जो मेन मेन पॉइंट है उसको आपको लिखना है कि गद्य शैली होती क्या है एक्चुअली में, ठीक है, ये आपको तैयार करना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि भाई प्रोज स्टाइल ये आपके सिलेबस का भी नाम है, आपके टॉपिक्स का भी नाम, प्रश्न पत्र का नाम है, तो सिंपल सा प्रश्न बनता ही बनता है भाई कि आए आ भी सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि write the character sketch of स्वे और, ठीक है, स्वे और यानी कि अथवा मैं, ठीक है, मैथेड, ठीक है, लोएसेल, मतलब कि ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि मैंने भाई ये क्वेश्चन फर्स्ट बार देख रहा हूँ तो मुझे तो नहीं लगता ये महत्वपूर्ण है, ये आपकी परीक्षा में आएगा, लेकिन इस बार पूछा गया था तो आपकी इच्छा तैयार कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग ये महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि डिस्कस दी, ठीक है, them of under the banyan tree, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि बरगद के पेड़ के नीचे किस विषय पर, मतलब कि बरगद के नीचे के विषय पर चर्चा करें, मतलब कि मान लीजिए कि जो आपका लेसन है एक आपके सिलेबस में BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में बनियान ट्री, ठीक है, तो उसके नीचे बैठकर कुछ चर्चा हुई है उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है। अगला क्वेश्चन है कि briefly discuss APJ Abdul Kalam take on religion, ठीक है, रिलीजन का मतलब होता है धर्म, आप सभी जानते हैं, ठीक है, तो ये क्वेश्चन का मतलब है कि भैया ध्यान से सुनेंगे कि धर्म पर एपीजे अब्दुल कलाम जो कि बहुत ही प्रमुख, ठीक है, हमारे, ठीक है, साइन, बहुत ही प्रमुख और बहुत ही टॉप लेवल के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने अपना बहुत ज़्यादा योगदान दिया है, ठीक है, भारत के जितने भी, ठीक है, खोज हुए हैं, जितने भी एक्सपेरिमेंट हुए हैं, उनमें इनका बड़ा योगदान रहा है, ठीक है। तो धर्म पर एपीजे अब्दुल कलाम के कुछ विचार हैं, उनके बारे में आपको संक्षेप में लिखना है, मतलब कि धर्म को लेकर एपीजे अब्दुल कलाम ने क्या कहा है उन पे आप लोगों को लिखना है टिप्पणी, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि डिस्कस वर्जीनिया, ठीक है, अ, हाँ भाई आते हैं क्वेश्चन पे, डिस्कस वर्जीनिया Woolf essay professions for women, मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है कि वर्जीनिया वुल्फ के निबंध महिलाओं के लिए व्यवसायों पर चर्चा करें, मतलब कि प्रोफेशन फॉर वोमेन, मतलब कि, ए, महिलाओं के लिए व्यवसाय पर चर्चा जो की है, ठीक है, किसने, वर्जीनिया वुल्फ ने अपने निबंध में, उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक एस्से है जिसका क्या नाम है, सॉरी बाय मिस्टेक हो गया, मिस्टेक मतलब ये हुआ कि भाई ये एस्से है, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ एस्से में महिलाओं के व्यवसाय के बारे में चर्चा की गई, वही आपको लिखना है यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा भैया कि explain the following lines with reference to the context. ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया आपको जो नीचे पैराग्राफ दिया गया है, जो लाइंस दी गई, इसकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी। रेफरेंस का मतलब संदर्भ, कॉन्टेस्ट का मतलब होता है प्रसंग, और एक्सप्लेनेशन का मतलब होता है कि व्याख्या। मतलब कि जैसे आप लोग हिंदी में लिखते हैं संदर्भ सहित व्याख्या, वैसे ही आपको पैराग्राफ हिंदी में दिया जाता है भैया आपको ये लाइन है, पैराग्राफ है, ये पद्यांश है, गद्यांश है, इसकी संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। वैसे इसमें भी एक लाइन दी, मतलब कि कई सारी लाइन है नीचे दी गई हैं, इसकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी, मतलब रेफरेंस, कॉन्टेस्ट एंड एक्सप्लेनेशन करना है कि ये जो आ, मतलब कि लाइन है वो किस लेसन से ली गई है और इसके राइटर कौन है। तो चलिए मैं आपको सिंपल सा एक रेफरेंस लिखना यानी कि संदर्भ लिखना इंग्लिश में कैसे लिखा जा सकता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि आपके एग्जाम के बहुत ही काम आएगा, ठीक है। वही रेफरेंस मैं आपको बता रहा हूँ, पूरा का पूरा मैंने आप लोगों को समझते हैं कि एग्जाम्पल ले लिया, वो इसी के हिसाब से मैं बताऊँगा कि रेफरेंस, ठीक है, टू दी कॉन्टेस्ट, ठीक है। इसी सेम इसी जो पैराग्राफ है जो आपको भी मैं आपको लाइन दिखा रहा था उसी का ये पूरा का पूरा ये संदर्भ सहित व्याख्या है लिखा है। यहाँ पर आपको इसी प्रकार लिखना है, रेफरेंस हेडिंग डालना है, ठीक है, रेफरेंस और कॉन्टेस्ट हेडिंग डालना है और लिखना है कि दिस लाइन हैज बीन, ठीक है, ठीक है, एक्सट्रैक्टेड या फिर टेकन या फिर कह सकते हैं सिलेक्टेड। आप लोग ये लिख दीजिएगा this line has been selected या फिर taken from the famous essay, यानी कि एक पॉपुलर निबंध है जिसका नाम है ऑफ स्टडीज, ठीक है, इससे लिया गया है, ठीक है, राइट रिटन बाई, ठीक है, Francis Bacon. Here is give us an advice on how to read, मतलब कि ये जो आपका आ, लाइन है, मतलब कि जो पैराग्राफ अभी मैं आपको ऊपर दिखा रहा था, ठीक है, वो लाइन है, ये this line has been selected, मतलब ये लाइन सिलेक्ट की गई है। एक बहुत ही पॉपुलर एस्से है जिसका नाम है ऑफ स्टडीज, ठीक है, ऑफ स्टडीज से ये लिया गया है और इसके जो राइटर है, लेखक, वो फ्रांसिस बेकन है, ठीक है। और हियर इज की गिफ्ट, ठीक है, here he gives us an advice on how to read, मतलब कि कैसे आप किसी भाई कोई भी एडवाइस, कोई सलाह है तो उसको आप कैसे पढ़ सकते हैं उसके बारे में आपको बताया गया, ठीक है। इसमें एक एडवाइस दी गई है और उसको कैसे रीड करना उसके बारे में बताया गया। तो इस प्रकार आप कॉन्टेस्ट एंड एक्सप्लेनेशन लिखेंगे। मान लीजिए कि आप ये कुछ पॉइंट है जिनको तो आप लिखना चाहे जो भी पैराग्राफ हो, ये तो मान लीजिए आपका जो लाइन है उसका ही पैराग्राफ, मतलब कि उसी का ये सेम टू सेम मतलब कि रेफरेंस हो गया। लेकिन मान लीजिए कि कोई अन्य लाइन आ जाए तो आप इसी तरह लिखेंगे कि this line has been taken या फिर सिलेक्टेड फ्रॉम दी फेमस एस्से या फिर कोई कुछ और हो, ठीक है, कोई स्टोरी हो तो आप लिखेंगे फेमस स्टोरी, ठीक है, और स्टोरी का यहाँ पर नाम लिखेंगे, ठीक है। लिखने के बाद आप लिखेंगे कि रिटर्न बाई और जिस जो भी उस स्टोरी के लेखक हो उनका नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद उसमें क्या बताया गया उसका सिंपल सा लिख देना है कि इस स्टोरी में इस चीज़ के बारे में बताया गया, ठीक है। बस आपका रेफरेंस ऑन कॉन्टेस्ट क्लियर हो गया, क्लियर। उसके बाद एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन में आपको यही लिखना है जो आपको लाइन दी जाएगी, चलिए उसको भी बता दे रहे हैं। जैसे ये लाइन है, देख लीजिए, ये लाइन में क्या बताया गया उसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करना है, बस इतना लिखना है, बस ये आपका संदर्भ सहित व्याख्या हो गया। ये आता ही आता है सभी परीक्षाओं में, और चाहे इंग्लिश की हो परीक्षा चाहे हिंदी को, दोनों में संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए आता ही आता है, ठीक है। दो तीन किसी किसी में दो तीन पैराग्राफ दिए जाते हैं, उनकी करनी होती, हालांकि इस यूनिवर्सिटी में एक ही दिया गया है, तो अलग अलग यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब आ जाएंगे हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी जिसको बोलते हैं हिंदी में दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। चलिए, ये दीर्घ उत्तर में कितने प्रश्नों का उत्तर कितने शब्दों में देना, पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई। जैसे कि यहाँ पर लिखा कि यहाँ पर कई सारे क्वेश्चन है, लेकिन बोला गया एनी टू क्वेश्चन का मतलब कि नहीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है, ठीक है। वो भी four hundred seventy five words में, मतलब कि 475 शब्दों में प्रति प्रश्न का उत्तर देना, जो भी दीर्घ उत्तर के क्वेश्चन नीचे दिए गए हैं, ठीक है। और प्रति प्रश्न के लिए आप लोगों को नंबर मिलेंगे 15, ठीक है। ये अलग अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, कुछ यूनिवर्सिटी में 10 नंबर दिए जाते हैं दीर्घ उत्तर के, कुछ यूनिवर्सिटी में 12 भी दिए जाते हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में 15 भी दिए जाते हैं, ठीक है। तो मेन क्वेश्चन पे आते हैं, और ये क्वेश्चन पहला कि भैया discuss at length the theme of the, ठीक है, लेमेंट और द लास्ट लीफ। ये क्वेश्चन कह रहा है कि ध्यान से सुनेंगे, जो मतलब कि लास्ट लीफ, तो ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि मतलब कि यहाँ पर लेमेंट का मतलब होता है विलाप, ठीक है, और ठीक है अथवा करके जो है ये the last leaf, the last leaf एक मान लीजिए कि एक स्टोरी है, ठीक है, प्रेम की कहानी है, ठीक है, एक लेसन है, ठीक है, द लास्ट लीफ, ठीक है। तो द लास्ट लीफ एक लेसन है और एक कहानी है जो कि आपके सिलेबस में उद्धृत है, ठीक है। उसी के बारे में पूछा गया है कि जो विलाप है, यानी कि विलाप या फिर जो लास्ट लीफ है, इसके विषय में आपको विस्तार से चर्चा करना है, ठीक है। लेंथ मतलब कि लॉन्ग टाइम में, ठीक है, द लास्ट लीफ और लेमेंट के बारे में आपको, ठीक है, लेमेंट के बारे में आपको थोड़ा डिटेल में मतलब कि विस्तार से चर्चा करना, उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ठीक है, इक्वलेट, इक्वलेट का मतलब होता है मूल्यांकन, ठीक है, evaluate the prose style of चौर, ठीक है, चार्ल्स लैम्ब। तो इसका उत्तर आपको लिखना है, ध्यान से सुनेंगे कि जो चार्ल्स लैम्ब की गद्य शैली का मूल्यांकन करना है, ठीक है। तो चार्ल्स, चार्ल्स जो लैम्ब हैं, ठीक है, एक प्रमुख राइटर और पोएट हैं, ठीक है। तो इनकी जो गद्य शैली है उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। इनके गद्य शैलियाँ कैसी, इनकी रचनाएं हो कैसी, किस प्रकार की, उसमें किस प्रकार की शैली दिखती वो आपको लिखना है, ठीक है। चार्ल्स लैम्ब की जो रचनाएं हैं या फिर गद्य शैली उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि describe Tagore and his India as discussed by, ठीक है, Amartya Sen in his essay, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो हमारे रविन्द्रनाथ टैगोर हैं और उनके भारत का वर्णन करें, ठीक है, टैगोर और उनके भारत का वर्णन करें जैसा अमर्त्य सेन ने अपनी निबंध में चर्चा की है। मतलब कि एक है ठीक है, अमर्त्य सेन, ठीक है, इन्होंने अपनी, अपने निबंध में चर्चा की है, ठीक है, ऐसा चर्चा किया है कि वो बहुत ही मार्मिक ढंग से वर्णन किया है, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है कि टैगोर जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर है और उनके भारत का वर्णन करें, मतलब कि जो टैगोर जी भारत को किस नज़रिए से देखते हैं, भारत के बारे में क्या सोचते हैं, तो टैगोर और उनके भारत का वर्णन करें जैसा कि अमर्त्य सेन ने अपने निबंध में किया है, वैसे ही करना है, ठीक है। तो ये आपको तैयार कर लेना है, ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन साबित हो सकता है। अगला बहुत ही टॉप लेवल का जो कि फंसेगा फंसेगा हंड्रेड परसेंट श्योर है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि discuss at length the elements of short story, मतलब कि जो लघु कथा, शॉर्ट स्टोरी का मतलब होता है लघु कथा के तत्वों पर विस्तार से चर्चा करें। एलिमेंट्स का मतलब तत्व होता है, ठीक है। तो आप लोग समझ लीजिए कि जो लघु कथा होती है उसके तत्वों पे आप लोगों को विस्तार से, लेंथ का मतलब होता है विस्तार से, ठीक है, डिस्कस का मतलब आप लोग जानते हैं चर्चा करना, ठीक है। तो आपको लघु कथा पे, लघु कथा के जो तत्व हैं, एलिमेंट्स हैं, उन पे आप लोगों को विस्तार से चर्चा करना है, क्योंकि भैया दीर्घ उत्तरी यानी कि लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन है, तो आपको भैया पाँच सौ शब्दों में करीब इसका उत्तर लिखना ही लिखना, तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर समाप्त होता है एक यूनिवर्सिटी का 2023 और 24 के सेशन का पूरा का पूरा मॉडल पेपर इंग्लिश का BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर का। अब दूसरी यूनिवर्सिटी का प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का ये भी पेपर है, ठीक है। ये भी एक यूनिवर्सिटी में पेपर हो चुका है, उसी का है और इसके बारे में जानते हैं। ये भी सब्जेक्ट देख, देखिए यहाँ पर सेमेस्टर देख लीजिए, सब्जेक्ट देख लीजिए, English prose and writing इसके लिए प्रश्न पत्र पेपर का नाम है। अब देख लीजिए पूर्णांक भी पचहत्तर नंबर का है, लेकिन इसमें आपको दस अति लघु उत्तर यानी कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो पहला भैया क्वेश्चन है कि व्हाट आर द मेजर, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, major major themes in Indian English literature mention them in short. मतलब ये क्वेश्चन कर रहा है कि what are the major themes in Indian English literature, यानी कि भारत के जो इंग्लिश के जो साहित्यकार हैं, ठीक है, उनके जो मुख्य, ठीक है, विषय वस्तु हैं या फिर जो मुख्य चीज़ें हैं उसके बारे में, मुख्य वस्तु जो है, मतलब जिनके बारे में मतलब कि अच्छे से उन्होंने समझा है, ठीक है, मुख्य बातें जो हैं जो भारत के इंग्लिश के साहित्यकार हैं उसके बारे में लिखना है। और मेंशन देम इन शॉर्ट, मतलब कि उनके जो मुख्य विषय है उसके बारे में आपको लिखना है, वो भी शॉर्ट में, मेंशन देम इन शॉर्ट मतलब कि छोटे कम शब्दों में, ठीक है, वो आपको लिखना है जो इंग्लिश के जो साहित्यकार हैं भारत के। ये क्वेश्चन ये कह रहा काफ़ी हेल्पफुल है, परीक्षा में फंस सकता है। अगला क्वेश्चन है कि भैया Write a short note on the, ठीक है, इरा ऑफ पॉलिटिकल, ठीक है, अवेकनिंग, ठीक है, कवरिंग द पीरियड, ठीक है, पीरियड, पीरियड, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे आप सभी, फ्रॉम, ठीक है, उन्नीस सौ टू उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, ये वाला जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है, ठीक है। Distinguish between short story and the novel, यानी कि जो छोटी कहानियाँ होती और नोवेल मतलब आप लोग समझते ही हैं, ठीक है, यहाँ से होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी महत्वपूर्ण, इसको जरूर तैयार करें, कहानी और नोवेल के बारे में जरूर पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा एग्जाम में। लिखा है कि व्हाट आर द मेन, ठीक है, causes of the popularity of the short story, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, साबित हो सकता है आप सभी के लिए helpful. What is the prose name its different types, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार कर लेंगे। What is the importance of sentence pattern, ठीक है, सेंटेंस पैटर्न के बारे में आपको बताना है, ये भी महत्वपूर्ण हो सकता है, इतना महत्वपूर्ण नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया comment of the use of figures of speech in Bacon essay, यानी कि जो बैक, जो बैकॉन जो प्रमुख राइट, राइटर और पोएट है, इन्होंने एक एस्से है, ठीक है, इनका, उसमें इन्होंने फिगर स्पीच के बारे में क्या बताया, उस पर आप लोगों को थोड़ा कमेंट यानी टिप्पणी करनी है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि what according to Amartya Sen is R N, तो अमर्त्य सेन से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। Amartya Sen, Sen is R N Tagore, यानी कि Rabindranath Tagore view on culture, ठीक है, कल्चरल सेपरेशन, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये प्रश्न फंसेगा जरूर, हंड्रेड परसेंट श्योर है, दौड़ तैयार करके जाएंगे। अगला प्रश्न है कि how will you prepare a resume CV with the help of computer in your laptop, मतलब कि कंप्यूटर और लैपटॉप के माध्यम से जब आप नौकरी कहीं पर वैकेंसी आ गई या फिर कहीं नौकरी करने जाते तो उससे पहले आपका इंटरव्यू लिया जाता है, तो इंटरव्यू में आपको एक रिज्यूम सीवी यानी कि बायोडाटा आपका लिया जाता है कि नाम क्या है, पता, कितनी क्वालिफिकेशन है, कितना एक्सपीरियंस है, तो उसको बोलते हैं रिज्यूम। तो वो रिज्यूम और सीवी कैसे तैयार करना है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is central idea of test. Central idea आपने सुना ही होगा, आप लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ से, तो वही वाला सेंट्रल आइडिया आपको यहाँ पर बताना है कि होता क्या है टेस्ट में, ठीक है। आ जाएंगे दीर्घ लघु उत्तरीय क्वेश्चन की ओर, ठीक है। लघु उत्तरीय में आपको कुछ क्वेश्चन इस प्रकार के देखने को मिलेंगे। राइट अ नोट ऑन श्री, ठीक है, अरबिंदो, ठीक है, लिटरेरी वर्क्स, ये भी अरबिंदो से जुड़ा भी क्वेश्चन फंस सकता है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कभी आ जाता है तो फंस सकता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is the biography names two famous biographics in English, मतलब कि बायोग्राफी यानी कि जो आपने नाम तो सुना ही होगा, ठीक है, जीवनी के बारे में तो सुना है कि नहीं, उसके बारे में आपको लिखना है। और ऑटोबायोग्राफी और प्लस बायोग्राफी यानी कि आत्मकथा और जीवनी दोनों के बारे में तैयार कर लेना। हो सकता है कोई आ जाए, हो सकता है ऑटोबायोग्राफी आ जाए, हो सकता है बायोग्राफी आ जाए। तो वही कह रहा है कि name of two famous biographics, यानी कि दो किन्हीं जो फेमस, ठीक है, किन्हीं दो जो इंग्लिश के प्रमुख, अ, हमारे राइटर हैं या फिर प्रमुख जो कवि हैं उनके ऊपर आपको जीवनी लिखनी, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the importance of imagery in literature explain, ठीक है, citing suitable example from the text you have read, तो ये इतना महत्वपूर्ण है, इग्नोर कर सकते हैं। और आपको अगला प्रश्न देखने को मिल रहा है कि write a short summary of the Anita Desai story games at twilight. इसके बारे में भाई अनीता देसाई पे जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा पक्का श्योर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया राइट अ नोट, ठीक है, on Addison contribution to the periodical essay in the eighteen century. तो मैंने आपको पहले बता रखा है कि पीरियडिकल एफ एफ जुड़ा गारंटी वाला क्वेश्चन ही आएगा ही आएगा। तो पीरियडिकल एसे के बारे में जितना भी हो सके जितना पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि लगभग लगभग जो क्वेश्चन ऊपर वाले मॉडल पेपर में दिए गए थे और लगभग लगभग उसी वाले वही मॉडल पेपर दूसरे भी जो मॉडल पेपर यूनिवर्सिटी में इसमें भी दिया गया है। तो लगभग लगभग सिमिलर ही क्वेश्चन पूछे गए, कुछ क्वेश्चन अलग हैं, बाकी लगभग लगभग वही है। जैसे कि ये क्वेश्चन भी वही है कि भैया what is the short story, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और what is prose, ये भी पूछा गया था, उसमें भी पूछा गया। आर के नारायण फिर जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार देखिए वर्जीनिया वुल्फ के बारे में पूछा गया, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ के बारे में पूछा गया क्वेश्चन, देखिए उसमें भी पूछा गया था, इसमें भी पूछा गया था। तो बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए है और इनको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। जो जो मैंने आपको बताया, अगर आपके साथ समय है तो ये जो, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ हैं, ये बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही टॉप लेवल की राइटर हैं, ठीक है, लेखिका हैं और पोएट भी हैं, ठीक है, जिनको आप लोग कवित्री बोलते हैं, राइटर हैं, ठीक है। और ये बहुत ही पॉपुलर है और इनसे जुड़ा क्वेश्चन तो फंसे ही फंसेगा। ऊपर शायद मैंने मिस्टेकिंग से कुछ और बोल दिया था, तो जो ठीक है जी, जो ये वर्जीनिया वुल्फ हैं ये प्रमुख, ठीक है, ए, मतलब कि प्रमुख निबंधकार है और प्रमुख कवि हैं, यानी कि पोएट और राइटर दोनों हैं। तो आप बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, इनसे जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा फंसेगा, ठीक है। और काफ़ी टॉप लेवल का इन्होंने महिलाओं के बारे में क्या मतलब कि व्यवसायों पर क्या चर्चा की, बिजनेसों पे, ताकि ये भी आगे बढ़ सके, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और फंसेगा पक्का आपकी परीक्षा में तय है, ठीक है। तो इसमें दिए गए अगर सारे क्वेश्चनों का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो गारंटी आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। बाकी जो जो मैंने प्रश्न बताया इनका जरूर उत्तर तैयार करें। अब आप कहेंगे उत्तर कहाँ मिलेगा, तो सिंपल सा आपको कहीं नहीं जाना, सीरीज है तो उसमें ढूंढ लीजिएगा, क्वेश्चन बैंक है तो उसमें ढूंढ लीजिएगा, अगर कुछ भी नहीं है तो सीधा गूगल पर जाइए और जो जो मैंने क्वेश्चन बताया कि इंपॉर्टेंट है उनको टाइप करिए और उत्तर आपके समझ आ जाएगा, तैयार कर लीजिएगा, हेल्प जरूर मिल जाएगी आपको काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। परीक्षा देकर आएगा तब आप बताइएगा कि आपको क्या हेल्प मिली। बाकी हमारे तक जहाँ तक हमारी कोशिश हो सकी आप सभी की हेल्प हमने की है। बाकी आप लोग की क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम तो यही चाहते हैं कि आप सभी की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। बाकी कई त्रुटियाँ हुई कुछ बोलने में, अगर आपको लगा हो कि गलत बोला तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे, क्योंकि वीडियो थोड़ा फास्ट रिकॉर्ड होती तो जल्दी में कुछ एक आध वर्ड मिस हो सकते हैं, तो उसके लिए सॉरी सॉरी। जय हिंद।